हेलो फ्रेंड, सत्यमेव जयते। जैसा कि हमने पिछले क्लास में जो आपको बताया था, वहाँ से हमने कुछ क्वेश्चंस को क्या किया था, लिस्टिंग किया था और उसे बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको बता बता रहा था। तो आइए आज भी मैंने कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है, तो आइए देखते हुए क्वेश्चन कौन कौन से हैं। और ये हर बार एग्जाम्स में क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, इसलिए मैं चाह रहा हूँ आप जो भी एग्ज़ाम दें या जितने तरह का एग्ज़ाम दें वहाँ आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। चलिए आइए देखते हैं। अब हम जानते हैं आर्किमिडीज का सिद्धांत होता क्या है। तो समझिएगा, कहता है जब कोई वस्तु किसी द्रव या गैस में पूर्णतः या अंशतः डुबाई जाती है, क्या की जाती है, डुबाई जाती है, तो उसके भार में आभासी कमी वस्तु के डूबे हुए भाग द्वारा हटाए गए द्रव या गैस के भार के बराबर होती है। किसके होती है? भार के बराबर होती है। एक बात समझिएगा, जब भी आप क्या करते हैं, गैस में, गैस हो या कोई द्रव हो, उसमें जब भी हम कोई वस्तु को डुबाते हैं, क्या करते हैं, डुबाते हैं, तो उसके भार द्वारा, ठीक है, यहाँ देखिएगा, उसके भार में आभासी कमी आता है। क्या कमी आती है? आभासी कमी आती है, मतलब जो हल्का आपको फील होता रहता है वो आभासी कमी हुआ, ठीक है, कमी होती है तो वस्तु के डूबे हुए भाग द्वारा जितना भाग उस डूबा हुआ होता है तो क्या होता है, डूबे हुए भाग द्वारा हटाए गए द्रव, मतलब जितना द्रव जो हटता है, ठीक है, द्रव या गैस, भार के क्या होती है, बराबर होती है। मतलब जितना द्रव हटेगा और द्रव का जितना भार होगा वो दोनों क्या होता है, आपस में इक्वल होता है। तो इस सिद्धांत को हम क्या कहते हैं, आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। अब बात करते हैं एक लाइन में समझने की। तो जैसे देखिए, ध्यान समझिएगा, जैसे आर्किमिडीज का सिद्धांत ही बताता है, ठीक है, जो अगर कोई वस्तु को पानी या <clears throat> गैस में पूर्णतः या अंशतः, मतलब पूर्णतः या अंशतः कहने का मतलब पूरा पूरा, अंशतः मतलब थोड़ा थोड़ा, ठीक है, तो पूरा पूरा डुबा देंगे या अंशतः डुबाएंगे तो उसके भार में एक आभासी कमी होती है। आभासी कमी होती है तो जितना भाग द्रव को हटाता है कोई वस्तु, ठीक है, तो दोनों आपस में क्या होता है, वो इक्वल होता है। क्या होता है, इक्वल होता है। तो इसी सिद्धांत को हम कहते क्या कहते हैं, आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। आर्किमिडीज साहब अगर ये सिद्धांत नहीं दिए होते तो आज के डेट में जितने भी पानी के ऊपर शिप्स वगैरह चलते हैं, ठीक है, वो चलना काफ़ी टफ होता, वो आसान नहीं होता, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा सिद्धांत है जो आपको यहाँ से जानने को मिलता है, जिसके कारण जैसे हम स्टीम इंजन की बात करें, ठीक है, तो स्टीम इंजन भी इसी पे वर्क करता है, इसी पे काम करता है। तो ये बहुत बड़ा एक सिद्धांत है, जिन जिनके किस किनके नाम से जानते हैं, आर्किमिडीज के सिद्धांत के नाम से जानते हैं। तो ये आपका क्लियर हो गया।
अब देखते हैं आपेक्षिक घनत्व। आपेक्षिक घनत्व कहने का मतलब होता है रिलेटिव डेंसिटी। आपेक्षिक घनत्व कहने का मतलब क्या होता है? रिलेटिव डेंसिटी होता है। तो कहता है किसी पदार्थ के घनत्व एवं परमाणिक पदार्थ के घनत्व के अनुपात को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं। मतलब समझिएगा, किसी पदार्थ का घनत्व मतलब किसी पदार्थ का डेंसिटी एवं परमाणिक पदार्थ जो पहले से क्या किया गया, प्रमाणिक किया गया, मतलब जांच परख के रखा गया है, तो दोनों के घनत्व के अनुपात को, मतलब एक क्या हुआ, परमाणिक पदार्थ का घनत्व और कोई ना कोई वस्तु, कोई ना कोई पदार्थ का घनत्व, दोनों के अनुपात को ही क्या कहते हैं, आपेक्षिक घनत्व कहते हैं। चलिए ये क्लियर है। <clears throat> अब समझते हैं कार्य। कार्य कहने का मतलब वर्क होता है। कहेंगे किसी वस्तु पर लगते हुए बल के परिमाण और बल की दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी के गुणनफल को उस बल द्वारा उस वस्तु को क्या किया गया कार्य कहलाता है। कार्य कहने का मतलब हुआ जैसे हम कोई काम करते हैं, जैसे कोई भी काम, जैसे चलना होता है, पढ़ना लिखना दौड़ना, ठीक है, ये सभी एक तरह क्या है, काम है, ठीक है। लेकिन साइंस के भाषा में एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप ये मार्कर लेकर के या कोई माथा पे या सर पे कोई बोझ लेकर के आप खड़े हैं एक जगह, अगर आप चल फिर नहीं करते हैं तो साइंस की भाषा में उसे काम नहीं कहा जाता है। साइंस के भाषा में उसे हम काम नहीं कहेंगे, ठीक है। आप कुछ भी ना करो, कुछ भी लेके इधर से उधर नहीं जाओ, दिन भर ओनली फॉर चलता रहो, तो साइंस बोलता है ये काम बहुत ज़्यादा किया है, ठीक है, तो ये काम होता है। तो अब समझते हैं, जैसे ये वर्क जो होता है तो वर्क बराबर क्या होता है, तो वर्क बराबर यहाँ होता है एफ इंटू एफ या डॉट बोलेंगे एस होता है, मतलब होता है फोर्स। हाँ, एस कहने का मतलब होता है डिस्टेंस, एस कहने का मतलब क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया। यही लिखा गया है डब्लू बराबर एफ एस, ठीक है, यहाँ भी लिखा होगा। अब बात करते हैं डब्लू बराबर एफ एस, ये फार्मूला होता है कार्य का, किसका, कार्य का ये फार्मूला होता है। अब बोलेंगे इसका एसआई मात्रा क्या होता है, तो जूल होता है, जूल को हम जे लिखते हैं, ठीक है। अब जानते हैं जब विस्थापन बल की दिशा में होता है तो कार्य का परिणाम क्या होता है, धनात्मक होता है। ये कई बार क्वेश्चन आए हैं एग्जाम्स में, तो इसे आप ध्यान में रखेंगे। क्या बोलेंगे, जब विस्थापन बल की दिशा में <clears throat> क्या होता है, जब विस्थापन बल की दिशा में होता है, जब विस्थापन बल की दिशा में होता है तो कार्य का परिमाण, कार्य का परिमाण क्या होता है, धनात्मक होता है। अब कहेंगे जब विस्थापन बल की दिशा के विपरीत दिशा में होता है, जब विस्थापन बल के दिशा के विपरीत दिशा में होता है तो किया गया कार्य क्या होता है, ऋणात्मक होता है। क्या होता है दोस्तों, ऋणात्मक होता है। अब समझते हैं, यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य है तो बल द्वारा उस वस्तु पर किया गया कार्य भी क्या होगा, शून्य होगा। क्या होगा, शून्य होगा। यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य है तो किया गया कार्य भी उस वस्तु पे क्या होगा, शून्य ही होगा। क्या होगा, शून्य होगा। तो आज हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस किया है, उम्मीद करते हैं आपको बेहतर समझ में आया होगा। समझ में आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है, और आप कमेंट भी कीजिए। चलिए, थैंक यू.